Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. एक मोशन का प्रॉब्लम उठा रहे हैं यहाँ पे, क्लास नाइन्थ से लेकर के क्लास एन तक की, एलेवन तक की प्रॉब्लम आप इसको कह सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है ये, जिस बुक से मैं करा रहा हूँ इसको। और क्वेश्चन कह रहा है a stone is thrown in a vertically upward direction with a velocity five metre per second. मतलब एक स्टोन को ऊपर की तरफ पाँच मीटर पर सेकेंड से फेंका जाता है। Okay, so initial velocity of the stone equals to five metre per second. आपने स्टोन को ऊपर की तरफ फेंका है। अब मोशन का एक रूल जान लीजिए कि आप किसी भी डायरेक्शन को एक प्लस ले लो और उसका अपोजिट माइनस ले लो। तो आप स्टोन को ऊपर फेंक रहे हो ना, तो ऊपर की तरफ आपने पहले ही सपोज कर लिया, आपने पाँच लिखा, मतलब ये प्लस पाँच है। क्या ये प्लस पाँच? तो अब मूड बना लो भाई कि आपको ऊपर की डायरेक्शंस क्या लेनी है, सारी की सारी क्या लेनी है, पॉजिटिव। तो ऊपर की डायरेक्शन क्या लोगे, पॉजिटिव। तो नीचे की ऑटोमेटिकली क्या हो जाएँगी, निगेटिव हो जाएँगी ना। चलिए अब आइए आगे पढ़ता हूँ question. A stone is thrown vertically upward direction with a velocity 5 metre per second. एक स्टोन को ऊपर 5 मीटर पर सेकंड से फेंका जाता है। The acceleration of the stone gravity due to this motion is 10 metre per second square. लो भाई अब ये बताओ, तुम इसको ऊपर फेंकोगे तो भैया इस पर तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन लगेगा कि नहीं लगेगा, बताओ। और ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन हमेशा कहाँ लगता है, नीचे। तो उसकी डायरेक्शन तो हमेशा नीचे होती है। तो u की वैल्यू तो चलिए 5 मीटर पर सेकेंड पॉजिटिव में आ गई। जो एक्सेलरेशन होगा वो कितना लगेगा बोलो, प्लस टेन की minus ten,
Minus ten
minus ten metre per second square downward, नीचे की तरफ लगेगा ग्रेविटेशन। ओके ठीक है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इसकी डाउनवर्ड नीचे की तरफ लग रही है, इसलिए नेगेटिव ले लिया अपन ने। अब कह रहा है in the downward direction what will be the height attain by the stone. लो भाई कह रहा बताइए हाइट कितनी अटेन करेगा, मैक्सिमम हाइट निकालनी आपको कितनी अटेन करेगा। तो पहले आप एक बात बताओ, हाईएस्ट पॉइंट पर कोई भी चीज जाएगी तो उसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो, क्योंकि वो जा करके मोमेंटरली वहां पर रुकती है क्षण भर के लिए, रुकती कि नहीं रुकती है।
zero
तो दो चीजें पूछ रहा है, एक तो कह रहा हाईएस्ट बताओ कि कितना हाइट जाएगा, दूसरा आपको बताना है कि नीचे से ऊपर जाने में कितना टाइम लगेगा। तो आइए लगाता हूं मैं पहला रूल अपना, इक्वेशन ऑफ मोशन लगा दो भाई साहब, v equal to U plus A T. इससे क्या पता चलेगा अपन को, टाइम पता चल जाएगा। चलिए तो भैया एट हाईएस्ट पॉइंट, सबसे ऊंचे वाले पॉइंट पर, हम्म एट हाईएस्ट पॉइंट बोलो वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो।
zero
तो जीरो इक्वल टू यू कितना चल रहा है जी, पाँच, प्लस है ना, तो पाँच, एक्स प्लस एक्सलेशन बोलो कितना लगेगा, माइनस टेन। ओके टी का पता नहीं, तो अपने पास कितना आ जाएगा, देखो टी निकालना है, so minus five equal to minus of ten into T, minus से minus cancel, T is equal to five by ten.
How much? One by two बोले तो कितना? 0.5 सेकेंड या वन बाई टू सेकेंड में ही अपने पास जो पार्टिकल है ऊपर तक चला जाएगा, चला जाएगा। अब भाई साहब हाइट निकालनी है अपन को, ओके। तो हाइट के लिए दो फॉर्मूले अपने पास है, एक इक्वल, एक है v square equal to U square plus two S, उससे भी निकाल सकते हो, और s equal to U T plus half A T square. तो एक काम करूँ, v square equal to U square plus two S से निकालो, सिंपल है। तो third equation of motion v square equal to U square plus two S, okay, v square equal to U square plus two A S. चलिए हाईएस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी कितनी हो गई?
Sir U का
जीरो, ओके। यू का स्क्वायर है भाई पाँच है तो पाँच का स्क्वायर कर दीजिए, प्लस टू, एक्सेलेरेशन कितना लग रहा है बेटा?
माइनस टेन
माइनस टेन, और हाइट निकालनी है, okay. So zero equal to पाँच का स्क्वायर कितना हो गया? ट्वेंटी फाइव, ओके, और माइनस का कितना हो गया?
पच्चीस
Twenty into H. Twenty five को यहाँ जान दीजिए, minus twenty five equal to minus twenty H, okay, minus से minus cancel, H equals to twenty five divide by twenty. काट दो भाई, पाँच से पाँच बार, पाँच से चार बार, फाइव बाई फोर, ओके। इसको आप करोगे तो ये वन पॉइंट टू फाइव आएगा। कितना आएगा?
One point two
one point two five metre. So ये हो गई इसकी मैक्सिमम हाइट, इतने तक जाएगा। अच्छा एक चीज़ मजे की बात देखो, यहाँ पे 1.25 पॉजिटिव आया। मालूम पॉजिटिव क्यों आया है? क्योंकि फिजिक्स खुद बता रही कि भाई साहब आपकी जो बॉडी है वो ऊपर जा रही है। अगर ये निगेटिव आता मतलब बॉडी कहाँ जाती? नीचे जाती। तो आंसर कितना आ गया? 1.25 मीटर। और एक चीज़ अगर इसी क्वेश्चन को बढ़ा करके पूछ लिया जाए कि बताइए कि टोटल कितना टाइम लगेगा, टोटल कितना टाइम लगेगा, मतलब ऊपर जाने और नीचे लौट करके आने में टोटल कितना टाइम लगेगा। तो total time period equal to ये जो आया है इसका डबल कर दो, two times of small T, तो two into zero point five मतलब कितने सेकेंड? वन सेकेंड, मतलब वन सेकेंड में बॉडी जो है ऊपर जाके वापस आपकी लौट आएगी। बोलिए आ गया समझ में? So this is the way how you can solve this question. चलिए तो बताइए जरूर कैसा लगा आपको सवाल। Thank you. यहाँ पर मैं एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट आपको मैं बताना चाहूँगा कि आप सोच रहे होंगे कि पहले देखो ये यहाँ से जाएगा ऊपर जाएगा तो ये धीरे धीरे स्लो होता जाएगा फिर ज़ीरो हो जाएगा। बच्चों आपको जान करके हैरानी होगी कि इसके बाद जब ये लौटेगा और फाइनली जब ये टकराएगा ना बच्चों, तब इसकी स्पीड पाँच मीटर पर सेकेंड ही होगी। मतलब जितने आप जिस वेलोसिटी से इसको फेंके होंगे उसी वेलोसिटी से जाकर ये वापस भी टकराएगा। आप इसको निकाल भी सकते हैं, देखिए आप इसको कैसे निकाल सकते हैं, v equal to U plus A T से निकाल सकते हैं। देखिए जिस समय आपने इसको रिलीज किया है वहां पर कितना है वेलोसिटी, जीरो है, तो इसका स्टार्टिंग वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो, प्लस एक्सेलेरेशन कितना लगेगा, डाउनवर्ड लगेगा टेन, ओके।
ज़ीरो
तो एक्सेलेरेशन आपके पास कितना लग जाएगा, टेन लग जाएगा, तो यहाँ पे ले लीजिए क्योंकि डाउनवर्ड एक्ट कर रहा तो कितना लीजिए, माइनस टेन। एंड टाइम कितना लगना है, मैंने आपको बताया था टाइम कितना है जीरो पॉइंट फाइव, क्योंकि जितना ऊपर जाने का टाइम उतना नीचे आने का time, zero point five means one upon two. देखिए आंसर कितना आ गया, v is equal to minus five metre per second.
वेलोसिटी सेम है, ये बता रहा माइनस फाइव मतलब डाउनवर्ड, नीचे की तरफ, ओके, माइनस मतलब नीचे की तरफ। फाइव देखो जितने से फेंके थे उतने से ही वापस आएगा। तो इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर आप किसी बॉल को जिस वेलोसिटी से ऊपर फेंकोगे वो ग्राउंड पे टकराते समय उसी वेलोसिटी से जाएगी जिस वेलोसिटी से आपने फेंका था। और तो और बच्चों याद रखना कि जब आप कभी गोला जो होता है फेंका जाता है या युद्ध के समय ड्यूरिंग द वॉर, तो जिस वेलोसिटी से गोला फेंका जाता है, ओके, और जिस एंगल पे फेंका जाता है, वेलोसिटी अगर इसकी मान लो है 120 मीटर पर सेकेंड, तो ये टकराते समय भी इसकी वेलोसिटी कितनी होगी, 120 मीटर पर सेकेंड। क्लियर हुआ? और यहाँ पर जितना एंगल होगा ये टकराते समय भी इसका एंगल यहाँ पर ही इतना होगा। और ये सब कमाल क्यों हो रहा है दोस्तों, इसके पीछे लगा हुआ है energy conservation. Potential energy plus mechanical energy हमेशा कांस्टेंट रहती है, दोनों ऊर्जाओं का योग हमेशा नियत बना रहता है। इस वजह से ये चमत्कार आपको देखने को मिल रहा है।